20-21 जुलाई को rss और bjp की संयुक्त बैठक लखनऊ में होनी थी, लेकिन वो बैठक देर रात कैंसिल कर दी गई है। इसकी वजह क्या है ये समझने की कोशिश करेंगे। क्या bjp और rss में सब कुछ ठीक नहीं है, ये भी आपको समझाने की कोशिश करेंगे। 24 घंटे पहले मोहन भागवत का बयान आना और 24 घंटे बाद bjp में rss और bjp की मीटिंग तय होना और 12 घंटे बाद उन दोनों मीटिंग्स को कैंसिल करना क्या कुछ बड़े संकेत की तरफ इशारा करता है? हमारे सहयोगी प्रकाश ललित है, उनसे हम समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन पहले दो बात आपको बता देते हैं। पहली बात ये कि इस मीटिंग में बहुत बड़ा फैसला होने वाला है, बहुत तूफानी फैसला होगा। या तो किसी बड़े नेता की कुर्सी जाएगी या तो फिर योगी का जो सिस्टम है इस बार पूरी तरह से सही हो जाएगा। कहने का मतलब यह कि योगी आदित्यनाथ भी अब फ्रंट पर आ गए। योगी आदित्यनाथ की सहने की क्षमता बहुत ज्यादा है, वो उनको अगर कोई छेड़ता है तो वो ज्यादा बोलते नहीं, जवाब देने में बिलीव नहीं रखते, काम करने में बिलीव रखते। और योगी आदित्यनाथ को एक लंबे वक्त से बारी-बारी कई नेता परेशान करते आ रहे हैं, लेकिन अब उन्होंने ये प्रस्ताव रखा है कि अगर इसी तरीके से पार्टी मीटिंग्स में या पार्टी गुटबाजी की वजह से जनता का काम प्रभावित होगा तो शायद उन्हें दिक्कत होगी। और अब जो मीटिंग होनी थी वो कैंसिल हो गई है। कब होगी अभी ये तारीख नहीं आई है। क्या लगता है आपको rss और bjp में क्या चल रहा है? क्या कौन सी ऐसी बात है जो अटक गई है, जिस पे कोई फैसला नहीं हो पा रहा है?
ये मीटिंग में देखिए कौन-कौन लोग शामिल थे। मुख्यमंत्री थे, इसके अलावा दोनों उप मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष जो bjp के हैं और एक संगठन मंत्री। तो आप एक चीज समझो कि जो कुछ डिस्प्यूट दिखाने या बनाने की कोशिश है उत्तर प्रदेश के अंदर, योगी आदित्यनाथ का रोल क्या है या योगी आदित्यनाथ किस रूप में आगे अपनी राजनीति करेंगे उत्तर प्रदेश में या देश में, वो साफ है अभिषेक। आप अभी देखो जो कुछ मुजफ्फरनगर में हुआ, उसके बाद जो हुआ कि भाई एक जिले का मामला था वो, योगी आदित्यनाथ ने वही फैसला जो उसके आईपीएस ने किया वो पूरे प्रदेश में लागू कर दिया। तो आप ये देख लो कि दिल्ली और संघ दोनों ही तरफ से उनको फ्री हैंड है। परेशानी जिन लोगों को योगी आदित्यनाथ से है, जो भी लोग हैं उनको समझाइश की गुंजाइश है, उनको क्लास देनी है, वो चाहे जो भी लोग हों। पहले ऑलरेडी उनकी क्लास लग चुकी है दिल्ली में, बाकी के लोग नहीं समझ आ रहा है तो उनको अब संघ भी समझाएगा अपने तरीके से। दूसरी बात है, योगी आदित्यनाथ को लेकर संघ कहीं से कंफ्यूजन में नहीं है, सब लोगों को बहुत क्लियर इसीलिए रहना चाहिए क्योंकि
मुझे आप ये बताइए कि क्या मतलब अगर ये विवाद है तो क्या केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक या फिर जो लोग भी पार्टी में रहकर पार्टी लाइन पे काम करते हुए पार्टी में ही बगावत की स्थिति पैदा कर रहे हैं, क्या उनकी कुर्सी इस बार कट जाएगी? और क्या इस बार rss ये समझाएगा कि अमित शाह ये चाहते हैं कि योगी आदित्यनाथ ही यूपी के मुख्यमंत्री रहें और वही वो चेहरा है जो 2927 आपको यूपी जिता सकते हैं? क्या कहानी चलने वाली है? दो थ्योरी है। एक थ्योरी ये कहती है कि अमित शाह योगी आदित्यनाथ को बहुत मानते हैं और ये गलत परपंच रचा जा रहा है कि अमित शाह ही हटाना चाहते हैं। दूसरी थ्योरी ये है कि अमित शाह नंबर दो पे बैठना चाहते हैं मोदी के बाद, इसलिए योगी आदित्यनाथ को डाउन किया जा रहा है। सत्ताईस में अगर बाबा चुनाव जीत जाएँगे तो फिर दिल्ली बाबा को जाना पड़ेगा उनतीस में, और अगर BJP नहीं बुलाएगी तो पब्लिक भेज देगी। तो क्या थ्योरी क्या है?
बहुत, देखिए, बहुत बेसिक बात है। बेसिक बात यह है कि 2017 में योगी आदित्यनाथ को उत्तर प्रदेश की गद्दी तक कौन लाया? कहते हैं कि जी अमित शाह लेकर के आए, संघ की मंजूरी थी। अब लोग ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं, अमित शाह बहुत नाराज हो गए। ऐसा कुछ नहीं होता है। अमित शाह की लाइन वही होगी जो नरेंद्र मोदी कहेंगे। तो नरेंद्र मोदी किस तरफ खड़े हैं? नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि भाई योगी है यूपी के लिए उपयोगी, और सीधा सीधा मैसेज आप देखो ना कि भाई जिस मुख्यमंत्री को अपने मतलब का, अपने चयन का, अपने हिसाब का अभी तक मुख्य सचिव नहीं दे रहे थे आप, आपने लोकसभा चुनाव में जो भी रिजल्ट आया उसके तुरंत बाद जो लोग कह रहे थे कि योगी जी की भागीदारी है, योगी जी की जिम्मेदारी है, योगी जी की वजह से BJP की सीट कम हो गई, अपने हिसाब का लिया ना मुख्य सचिव। बुलडोजर की गति में क्या कोई कमी आई है? लोगों ने कहा कि मोहन भागवत हैं गोरखपुर में, मीटिंग नहीं हुई है, लेकिन गोरखपुर में है, सीएम भी गोरखपुर में रहे उस दौरान रहे, तस्वीर नहीं आया, फोटो नहीं आया, इसका मतलब कुछ हुआ नहीं, ऐसा नहीं होता है अभिषेक। वो सब कुछ क्लियर है। योगी आदित्यनाथ को क्या करना है। दूसरी बात, योगी आदित्यनाथ के लिए कुछ परेशानियाँ हैं उत्तर प्रदेश में, पार्टी के अंदर में या उत्तर प्रदेश में उनके मंत्रिमंडल में। वो परेशानी अब केंद्र निपट रहा है उनसे। केंद्र को भी पता है कि कैसे उत्तर प्रदेश में टिकट बांटे गए। जब उनको पता है तो कैसे आप योगी आदित्यनाथ की जिम्मेवारी तय कर दोगे उत्तर प्रदेश के नतीजे के लिए। अब केंद्र ने चूंकि देख लिया है, अब जो लोग ये कह रहे हैं कि भाई संगठन ने ऐसा किया, संगठन की अनदेखी हो गई, ये सब बवाल नहीं चलेगा। दूसरी, और इसीलिए ये जो संघ वाली बैठक है, दोनों उप मुख्यमंत्रियों के होने की क्या मत, का क्या मतलब है? ब्रजेश पाठक कौन से संघ से रहे हैं? आप केशव प्रसाद मौर्य को मानो कि संघ से उनकी बैकग्राउंड है उनका, लेकिन ब्रजेश पाठक किस लिए हैं? तो उत्तर प्रदेश में, और दूसरा जो भाई साहब सरसंघ सरसंघ कार्यवाहक जो हैं अरुण जी, जो मीटिंग लेने वाले हैं, जिन, जिनको ये लोग, जिनकी बात सुनी जाएगी, जो नागपुर से मैसेज है, तो वो क्या है, वो पार्टी और संघ के बीच में वो क्या कहते हैं सर, संयोजन का काम करते
पुल की तरह निभाएँगे। हमारे सहयोगी संदीप शर्मा सर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अब आप ये बताइए, आपकी, आप जिस तरीके की राजनीति उत्तर प्रदेश में चल रही है, उस राजनीति में योगी आदित्यनाथ के लिए तो काम करना बहुत मुश्किल है, लेकिन इसमें होम मिनिस्ट्री का रोल क्या है? मतलब अमित शाह का रोल क्या है?
अच्छा, एक, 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 एक बात, एक बात करनी
मैं मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं।
देखिए देखिए पहले तो ये समझ लेना चाहिए कि ये मीटिंग जिस पे बात कर रहे हैं आप लोग कि ये मीटिंग पोस्टपोन क्यों हुई, सबसे बड़ा तो ये रीज़न देखना चाहिए।
एक बात आपने
ये मीटिंग पोस्टपोन होने की सबसे बड़ी वजह ये है कि सब कुछ मीडिया में पहले आ गया।
संघ कभी ये नहीं चाहता है कि उसकी खबर को बाहर, मतलब वो पार्टी में, आप कई बार बयान सुने होंगे संघ का, वो ये बोलता है कि हमको पॉलिटिकल, हम लोग कोई हस्तक्षेप नहीं करते हैं, हम पॉलिटिकल नहीं हैं, लेकिन हाँ कल्चरल है, लेकिन ये भी सब जानते हैं कि जब भी कुछ होता है पॉलिटिकल उथल पुथल पार्टी के अंदर, तो वो संघ ही आके उसको संभालता है।
नहीं है, हम कल्चरल हैं, संभव
और यहाँ पे भी वही होने वाला था, लेकिन चूँकि मीडिया में इतना हाइप बन गया, इस वजह से ये एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है मीटिंग को पोस्टपोन करने की।
मीटिंग है, मीटिंग
और अब कब होगी ये भी शायद मीडिया को नहीं पता चलेगा, होगी तो, जहाँ तक ये मैं अपने अनुमान से बता रहा हूँ, और यही होने वाला है, हो देखिएगा।
ये नहीं,
इसमें होना क्या था, जैसा अभी प्रकाश बता रहे थे कि अरुण कुमार का, की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। अरुण कुमार जो हैं वो BJP पॉलिटिकल पार्टी जो है और जितने भी संघ से एफिलिएटेड संगठन हैं, इन बीच के कोऑर्डिनेशन का काम करते हैं वो, इसलिए इनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी कि इसमें बुलाएँ। अब सोचिए ये मीटिंग कितना इंपॉर्टेंट था, सब लोगों ने कैंसिल कर दिया था अपना अपना कार्यक्रम, है ना।
अलग अलग यात्रा थी सबकी।
तो ये मीटिंग कितना, योगी आदित्यनाथ ने अपना कैंसिल कर दिया, केशव मौर्य ने कैंसिल कर दिया, और बाकी जितने भी लोग थे सबको बोला गया था, स्टेट के और भी रिप्रेजेंटेटिव थे जिनको बोला गया था कि आपको रहना है।
योगी को बनारस जाना था सर, केशव प्रसाद मौर्य।
विचार नहीं बन पाया होगा, जैसे कोई फैसला होगा उस मीटिंग में, कुछ तो होगा।
नहीं, फैसला तो होना ही था, लेकिन पोस्टपोन जो होने की वजह है ना, सबसे बड़ी वजह यही है, क्योंकि संघ नहीं चाहता है कि ये बात मीडिया में आए कि संघ ने काम डाउन कर दिया, समझ रहे हैं। संघ ने शांति प्रस्ताव को जो है वो लेके आया और उस पर इन लोग अमल कर रहे हैं। ये संघ कभी नहीं चाहता है। संघ हमेशा ये अपने आप को अपॉलिटिकल बताता है, और ये एक बहुत बड़ी वजह है इसमें कि ये संघ ने इसको पोस्टपोन किया है, और कब होगा ये भी अब शायद मीडिया को ना पता चले।
और इसमें सर सबसे ज़रूरी बात एक और चीज़ है कि जो लोग ये समझते हैं कि भाई योगी आदित्यनाथ ताकतवर नहीं है, कमज़ोर किए जा रहे हैं, आप एक चीज़ देखो कि किसी भी प्रदेश में, जैसे मैं पहले भी कह रहा था कि भाई शिवराज सिंह चौहान जब मुख्यमंत्री थे तो नरोत्तम मिश्रा वहाँ के गृह मंत्री थे।
ठीक है, ये देखिएगा।
आप उत्तर प्रदेश में जब योगी आदित्यनाथ को कमजोर बताने की कोशिश करते हो, आप ये बताओ कि योगी आदित्यनाथ जब से उत्तर प्रदेश के सीएम है, गृह मंत्रालय किसके पास है? ये उत्तर प्रदेश में ब्यूरोक्रेसी का ट्रांसफर पोस्टिंग या पुलिस विभाग जो कहते हैं कि पुलिस विभाग चाहिए ना गृह मंत्री को, वो किसके पास है, कौन देखता है?
नहीं नहीं, मैं यहाँ पे आपसे थोड़ा सहमत नहीं हूँ। उसमें जो ट्रांसफर पोस्टिंग वाला खेल है यूपी में, बहुत वो उसकी कहानी बहुत दिलचस्प है और कल ही अपने दर्शकों को सुनाई थी।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि ये फैसला तो, आदेश तो सीएमओ ही जारी करेगा ना सर, जो भी ट्रांसफर पोस्टिंग से रिलेटेड होगा गृह मंत्रालय ही करेगा। क्या केशव प्रसाद मौर्य, जो भी लोग ये कहानी बुन रहे हैं, क्या योगी आदित्यनाथ होम मिनिस्ट्री दे देंगे केशव मौर्य को? नहीं होगा। आज ही आपने एक शो भी किया है कि जो डिप्टी सीएम है वो कोई संवैधानिक पद नहीं है। अटल, अटल युग में आडवाणी जी डिप्टी पीएम थे।
ठीक है, कुल मिला के ये कि जो rss की जो भूमिका है वो वो एक बड़ा लॉजिकल आप बात कह रहे हैं कि वो पर्दे के पीछे से ही काम करना चाहेंगे।
लेकिन क्या इस तरीके की स्थिति यूपी में दिखाई दे रही है कि केशव प्रसाद मौर्य या फिर किसी नेता, मुझे लगता है कि केशव और या ब्रजेश पाठक के बजाय BJP निचले लेवल पे बहुत बड़ा फिल्टर करने जा रही है, कई मंत्रियों का नाम है।
हाँ, बहुत बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि देखिए नीचे से बहुत तरह के बयान आए अलग-अलग, जो जिनको आप बोल सकते हैं कि वो बहुत बड़े नेता नहीं थे, लेकिन ग्राउंड लेवल के नेता और विधायक लेवल के नेता उन्हें भी बहुत कुछ आ, बोला जो नहीं बोलना चाहिए था शायद आके। जहाँ तक आप बात कर रहे थे होम मिनिस्ट्री और की और शाह और रिलेशन की, शाह और योगी के रिलेशन की, तो देखिए मैं तो बहुत क्लियर हूँ और बार-बार बोलता हूँ आपसे पहले भी, और कि शाह और योगी के बीच में ऐसा कुछ है नहीं। देखिए सब लोग स्पेकुलेशन पे बात कर रहे हैं, पूरी मीडिया स्पेकुलेशन पे बात कर रही है, है ना, किसी को कुछ एग्जैक्ट तो पता है नहीं, तो मैं भी अपना स्पेकुलेशन बता रहा हूँ, इसको एग्जैक्ट मत मानिएगा, लेकिन मेरा ये मानना है कि शाह और योगी के बीच में ऐसा कुछ नहीं है, और शाह हमेशा से ही योगी के साथ खड़े हैं, ठीक है, और हमेशा जब पहली बार मुख्यमंत्री बनने की बात हुई थी तब भी शाह ने फ़ोन किया था योगी को।
इसी बात।
अभी भी हम लोगों ने खबर चलाई है कि दो मिनट का कॉल भारी पड़ गया केशव और नड्डा की मीटिंग पर, वो भी अमित शाह ने कॉल किया था, तो अमित शाह की तरफ से पूरी छूट है। ये एक हो सकता है, देखिए मेरा ये मानना है कि शाह जो ये सब कुछ चल रहा है मीडिया में उसको जानबूझ के चलने देती है BJP, ताकि जो अंदर का गुबार है किसका क्या है वो निकल के बाहर आए, है ना।
वो निकलता रहे, फ़िल्टर हो जाए कम से कम।
तो इसको इस तरह से देखना चाहिए हम लोगों को, जहाँ तक मेरा मानना है।
जाहिर तौर पे, और आप जरूर इस वीडियो पे राय रखिएगा कि क्या वाकई BJP RSS में सब कुछ ठीक है, या फिर ये जो हमारे सहयोगी संदीप शर्मा सर कह रहे हैं कि ये BJP की जो आला कमान टीम है वो ये झगड़ा करा के देखना चाहती है कि कौन-कौन लोग हैं जो पार्टी लाइन में आगे उठकर बगावत कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि केशव प्रसाद मौर्य को कल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अध्यक्ष बना दिया BJP का राष्ट्रीय अध्यक्ष, और वो उन्हीं से वो लड़ाई शुरू हो जाए, तो ये ये हो सकता है।
और एक और चीज़ है अभिषेक, एक और चीज़ है, गुजरात में निन्यानवे सीट जीती BJP एक बार, अगला बार क्या हुआ, अगले चुनाव में क्या हुआ? तो ये जो 2240 देख के जिन लोगों को लग रहा है केंद्रीय नेतृत्व तो कमज़ोर है, योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश में सीट कम हो गई तो कमज़ोर है, अगले चुनाव में मौका नहीं मिलेगा, ये भी आप समझो।
देखिए और कैरेक्टर बहुत ज़रूरी होता है देखना। योगी का कैरेक्टर हमेशा क्या है, योगी ने कभी पार्टी छोड़ने की बात नहीं की, भले ही उनका मतभेद हुआ है, है ना, मतभेद हुआ है कई कई पॉइंट्स पे, जैसे वुमेन रिजर्वेशन बिल पे हुआ था जो उन्होंने, लेकिन उन्होंने कभी पार्टी छोड़ने की बात नहीं की थी किसी भी तरीके से, कहीं मीडिया में या कैसे भी नहीं ये बात आई कि उन्होंने छोड़ दी।
हाँ, बहुत बड़ा संगठन है सर, हो सकता है।
लेकिन केशव मौर्य का बार बार ये आता है कि कभी सगुफा छोड़ देते हैं, अखिलेश अपने मन से सगुफा नहीं छोड़ रहे हैं कि मानसून ऑफर है, ये है वो है। अभी 2021 में जो केशव मौर्य ने किया था, एक तरह से उन्होंने उसको ब्लैकमेल भी कह सकते हैं कि करने की कोशिश की थी। तो ये कैरेक्टर का डिफरेंस है और इसको देखना होता है इतनी बड़ी पार्टी में।
और कोई आज के नेता थोड़ी है योगी आदित्यनाथ।
जाहिर तौर पे योगी आदित्यनाथ का कद बहुत बड़ा हो चुका है, मुख्यमंत्री की कुर्सी पे वो बैठे जरूर हैं, लेकिन डिजर्व उससे ज़्यादा कर रहे हैं। यही कारण है कि सियासत आसपास उनके जो घूम रही है उन्हें थोड़ी परेशानी हो रही है। लेकिन ये बैठक जब होगी तो ज़रूर BJP में बदलाव दिख जाएंगे, क्योंकि RSS फाइनल मूड में आ चुका है।